वेल्कम तु टेक्विथ आर्यान वान प्लेस वर आल टेखनोलजी विडियो डोंट फर्गेट तु सब्सक्राइब अस तो मैं आर्यान टेक्विथ आर्यान में आप सभी का स्वागत करता हूं और दोस्तो अजके इस टूट्रेल में हम लोग चानेंगे कि हम लोग किस तर से ओडिशन का यूज कर सकते हैं और हम उसमें किसर से रेकॉर्ड कर सकते हैं और हम किसर से उस रेकॉर्ड की फाइल पर एफ्यक्ट को एड़ कर सकते हैं और लास्ट में कैसे उसे एक्सपॉर्ट करके अपने MP3 फोम में उसे अपने डेक्स्टोप पर सकते हैं ठीक है दोस्तो आज यह सारी बाते चालेंगे हम लोग और दोस्तो तुटिल स्टार्ट करने से फेलेर जिस किसी ने में चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उन से मिरी रिवस्ट है कि प्लियस इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को शेयर और लाइक करना नहां भूले ठीक है दोस्तो आए चलते हैं आपने टूटरेल की और दोस्तो मैं अड़ोप ओडिशन डेस्टोप पे जाके ओपन कर लेता हूँ Windows M, Desktop, Folder View, List View, My Screen, A, Adobe Audition 1.5 जब कभी आप अड़ोप ओडिशन को स्टार्ट करने के बारे में सोच रहे हैं तो आप उस पे रैट लिक कीजिए और Run as Administrator स्टार्ट कीजिए ठीक है दोस्तों क्योंकि हमने यह पर्चेस नहीं किया है तो इसके बज़े से हमें उसका क्रेक वर्जन डाउनलोड किया है तो हमें यह करना बढ़गा Run as Administrator ठीक है दोस्तों मैं राइट लिक करता हूँ इस पे अब Run as Administrator वाली ओप्शन पर जाता हूँ एंटर करता हूँ यह यूजर रकांट का कंट्रोल आगा है यहां पर सिंपली Alt Y प्रेस करता हूँ Alt Y, Program Manager Unavailable, Audition 1.5, For a List of JAWS, Odd Keys for Adobe Audition, Press Insert, Plus H, Splash Screen, Adobe Audition, Edit Waveform, View Dash, No Files Loaded, Waveform, Copyright, Menu Bar, Leaving Menus, Waveform ठीक है दोस्तों इस तरका इसका इंटरफेस होगा यह वेवफोर्म एडिट, वेवफोर्म लोडिट है हमारा इस वहत और दोस्तों आपको यहां पर में बता दूँ कि यह multi-track को भी support करता है तो यह multi-track है यानि कि एक track न हमारा कुछ और road ये होगा एक track पर हमारा music होगा हम गया होगे वह वह फाइल होगी इस सब्सक्राइब होगी यह multi track है तो हमें यह edit form है यानि की जो हम लोगों ने अलग रेक ट्रेक पर record किया होगा अगर वह वह में इफेक्स को एड़ करना है तो हम एक-एक करके अधिक करना चाहते है हम लोग तो हम इस edit form का यूज करेंगे ठीक है तो हम अभी चलते अपने मल्ट टी फॉम में क्योंट करना है तो मंटि फॉम में जाने के लिए क्मांड है 9 और जोस्तों नंबरמן का जो राजैने में नंबर्च शयोटा उसका नहीं चलेगा क्योंकि हमें उसके आल्फाबेट्स का 9 अभी यहां यूज करना है ठीक है तो में अल्फाबेट्स के ऊपर का जो 9 है उसके नंबर दिये गए है हम जो एट साइंड करने के लिए उसकरते है वह नियूमर को मैं उस लाइन में आगे जाके 9 को प्रेस करता हूँ 9. MultiTrack View – No Files Loaded Test Track Table Name ठीक है तो यहां पर यहां पर यह तो दोस्तो में आ पर रोड से ट्रेक के भीच में आप जासकते है ठीक है यह पर रोड दो दोस्तो देखता हूँ तो देखते हूं कौन से ट्रेक में हूँ ए हर ट्रेक के आगे नंबर बोलेगा यह एक नंबर का ट्रेक ह तो अभी हम लोग पहले ट्रेक को रेकोड करना है तो आपके सब्सक्राइब करना है नहीं दोस्तों एक साथ रेकोड नहीं करेगा तो हमें जब रेकोड करना है उसको आंकरना पड़ेगा टो आंकरने के लिए जिस पी ट्रेक को रेकोर करना है सपयोजन यहां पेल्ले को रेकोड करने तो मैं पेले ट्रे मैं बघा उन मैं तक और इसमय मैं टेब टेब प्रेस करके अनुपहर्ट आप्सक्रेडश तक आप材ता है अम मुट्म सबाइक और यह आप अगर भिभा अगा जिर्टार है अगा chose कि I'm मैं बताया है कि हम लोग किस तर से एड़ोब अडिशन को इंस्टोल डाउनलोड और अपने स्क्रेंडर के साथ सेट आप कर सकते हैं ठीक है तो यहां पर आपको आर्म को यस करने के लिए स्पेसबर का यूज नहीं करना है ठीक है दोस्तों क्योंकि स्पेसबर का कमांड है या अब आप सबको बताता हूं तो आर्म नो वन आर्म नो और जो हम वन पहले मैंने टेक्स बता है तब वह वन नेम उसके बाद नेम गोल अठीक है अभी आर्म की लिश्ट में टेप टेप करके चाचुके है तो अभी मैं जितने भी डाउने रो कुनूंगा उस ट्रेक वो ट् अब रेकोडिंग करना है तो मैं अभी कुछ रेकोड करूंगा रेकोड करने के लिए आपको कमाड एक च्रूल प्लस स्पेस बार टीग है तो मैं भी रेकोडिंग करता हूं कुछ क्ट्रोल स्पेस हेलो दोस्तों कैसे आप सब अशा करता हूं कि आप लोग ठीक होंगे ठीक है दिखते रहे हैं टेक विथा रिया है अब स्टार्ट करने के control plus spacebar ठीके control के साथ spacebar प्रेस करना है और जो end के लिये recording पोस के लिए जो command ए वह केवल spacebar ठीके दोस्तो तो मेंने spacebar को प्रेस कर दिया और अब हम लोग स्रेकोर्डिंग को सुनते है कैसी recording हुई हमारी भू देखते है थिकहे भूट इश भूट के आप सब आश्र करता हूँ कि आप लोग फिग होंगे ठीके देखते हैं थेस ठाफड प्रिक दस्तो यह बहुत ही बहुत ही बैटरी को लिडिक आवाज रकोर्ड हो जो दोस्तो और एक बात चो जिन लोगों इन लोगों ने हो डियुट से के टुटरियल देखे उन लोगों में बता दू यगिए एक सिंगर मन चाहते हैं के रो कंपया एक सोंग तो याद होगा आपको दोस्तों कि मैंने पहले कहा था कि हमें edit के लिए edit view form चाहिए edit waveform उसके लिए हमने command 8 यानि कि मैं जब में उपर से 8 प्रेस करूँगा तब मैं edit waveform में जाओँगा ठीक है अभी जल्दा हूँ 8 edit waveform view dash quote track one star quote अगर आपके पास एक से ज़्यादा ट्रेक है तो आप दूसरे जब लेकारेक का रहा है तो पहले अल्य एप करना हो और अर्म को भी नो करना होगा कर दो कि ये इस कर दो के इसका पिर गॉट कर जाए तृ गेर कि अधिक्या को ज़िए रही अगया तुक्ति एसके पर दो या तृ तिर्ड रहां हो जाता हुए तु मुट्रों अब यहां पर तो अलो को यह सकता हुए नो कुन्ट्रॉimana करिया स्टार्टिए गुटियु पर र सबसको भी सुनते है space okay, ।ol थीक़ दोस्तो में अदर कडर हो चुका है, दूसरा ट्रैक भी अब हम एडिट विव व फॉर्म में चलते एडि व्ट व में edit edit वेज़ करता हूं तो मैं कौन से чисler में हूं वह मुझे बता चल ज़ेगा. अगर हम में दूसरे ट्रेक में जाना है तो Ctrl प्लस ट्रेब को प्रेस करना है ठीक है? ठीक है? ठीक है? अब आप अभाशूस ट्रेक में जाना है तो Ctrl Shift Tab ठीक है? अब हम ठीक वन पे कुछ एड्ड करेंगे में track 2 पे कोई effects add नहीं करने वाला हूँ simply track 1 में कुछ effects को add करूँगा ठीक है तो हम लोग और की को press करते है और effect menu में जाते है ठीक है effect menu बेद एफेक्स ही और यहां पे down arrow press करके delay effect sub menu में जाओँगा बहुत सारी effect है इसके पास आप चाहे अपने आपको फिर आपको में सिखा सकता हूँ लगिन आपको सिर्फ personally उसके बाद side effect को try करने है क्योंकि hard effect में वीडियो में नहीं बता सकता है क्योंकि इसके वीडियो का duration बहुत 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 जाएगा ठीक है तो मैं यहां पर एक और एक effect लेता हूँ chorus यानि कि दो से तिन आवाज हो जाएगी मेरी ठीक है अब हम इसका कुछ चेंज नहीं करेंगे numbers और इसके साथ कुछ भी छेड़ करने नहीं करेंगे अब मैं यहां पर simply tap tap करके preview पर जाओँगा प्रीव्यू पर ठीक है प्रीव्यू आ चुका है क्योंकि यह मैं दिखा था है कि आपका रेकोड किस तर से हुआ है और आपका यह फिक जब आप अब हम लोग दूस्तरी एफेक्ट रेवर्ड को यूज करेंगे ठीक है डिले सब मेन्यू में जाए है यहां फुल रेवर्ड सेलेट की जाए ठीक है इसपे एंटर कीजिए और फिर इसे इसे भी प्रीव्यू करते है ठीक है ठीक है दोस्तों आवाज बहुत ही बेदरीन को लेटी के आई है तो मैं इसे यहां पर ओके कर दूँगा अब दोनों ही फेक्स मेरे अडियो में डल चुकी है अब फाइनली मुझे इसे सेव करना है तो मैं और फॉर्ट क्रेस करूँगा अब फॉर्ट अडोबी अडिशन डायलोग कर अडियो फाइल ना सेफ सेव चेंज इस ट्रैक वन यहां पर अबने दूसरा ट्रैक किया था ट्रैक यहां पर अबने तो yes to all आ रहा है ठीक है तो मैं yes to all देता हूँ yes to all button to save us dialogue save and call and download कुछ यहां पर कुछ आपको changes करने के जरूरी नहीं है ठीक है कुछ changes समच कीजिए सिर्फ folder s कीजिए अगर आप चाते तो फाइल का नाम चेंज कर सकते हैं लेकि वो तो मैं भी change नहीं करना हूँ और वो आपको दिखाने जरूरी भी नहीं है क्योंकि आप सब इतने smart तो है कि यह समच जाए ठीक है तो मैं अभी alt s press करता हूँ alt s alt s saving to lower fidelity format dialogue unit tab don't display space check tab space saving mp3 data dialogue estimated time remaining colon one second 72% mp3 slash mp3 pro register dash front of various working dot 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 cancel button save us dialogue save and colon downloads craft tab save यह दूसरा track का saving बोल रहा है तो मैं simply यह फिर से ctrl alt s press करूंगा alt s yes button alt tab no shift tab अभी यह यह दूंगा space save session as dialogue save and colon yes हमारा session जो है वो से हो रहा है तो ठीके दोस्तों हमें यह session इस दिए से हो करना है कि हमें अगर हमारे पास वो दोनों audio files delete हो गई तो यह session file में वो save रहेगी और हम लोग जब जाए उस session file के through हम लोग changes करेंगे ठीके यह session file के through हम लोग changes करेंगे ठीके कोई भी effect अब डल गई है मुझे अची नहीं लगए तो उस session file का use करके हम लोग दूसरी effect को use कर सकते हैं ठीके दोस्तों तो आपने में इसको भी ओल्टेस से सेव करेंगा अब यह सेव हो चुका है और सक्सेश कोड़ी हमाला एड़ पोडिशन क्लोज हो चुका है ठीके दोस्तों तो आजका इस टूटल में हम लोग ने जाना कि कि हम लोग की सफर्शे अड़ उशन को utilize कर सकते हैं किस तरसे dei성을 कर सकते हैं और उस record की हुई फाइल की तरसे अनौम एफेक्ट को edit कर सकते हैं और हम लोग किस तरसे उसके बाद वापस MP3 format की फाइल को वापस उसे extract कर सकते हैं तो अगले वीडियो में मैं कुछ और ऐसे टूटिकल्स आप सब के लिए लाऊंगा ठीक है थेंक्यू सो मॉच्छ Windows D Notification Shelf Space